हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel become flashing expert में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरे पास एक Gionee का सेट है, उसका मॉडल मैंने Gionee P5L। तो दोस्तों इस फ़ोन में लगा हुआ है FRP lock, Google account lock. तो चलिए मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसका FRP lock तोड़ेंगे बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, यहाँ तक कि बिना किसी आईडी और बिना किसी पासवर्ड के। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे हुए उस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। यहाँ पे देखिए किसी भी तरीके का स्किप बटन आपको दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों, और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे करने क्लिक करने के बाद इस तरीके के ऑप्शन आएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको बैक करके दिखाऊंगा। थोड़ा सा बैक जाता हूँ, बैक करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इस फ़ोन में एक्चुअल में कोई भी लॉक लगा है या नहीं लगा है या गूगल अकाउंट लॉक लगा है। यहाँ पे देखिए वाईफाई से मैं कनेक्टेड हूँ। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करके दिखाता हूँ। नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया मैंने, सॉफ्टवेयर अपडेट ऑप्शन आया, यहाँ पे चेकिंग इन्फो के ऑप्शन आया। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, जस्ट थोड़ा सा दोस्तों। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपका इस, इस, इसको FRP को कैसे बाईपास कर सकते हो। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड बैक चले जाऊँ। अब आपको मैं बताता हूँ कि कैसे इसका FRP को बाईपास करना है, वो भी बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, और यहाँ तक कि आपको आईडी की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो आपको सिंपली यहाँ से स्क्रॉल करना ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ स्वाइप अप करना है आपको। मैं आपको दिखाता हूँ, फिर से करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए इस तरीके से स्वाइप अप कर देना है। मैं आपको फिर से दिखाने की अगर कोशिश करूँ, यहाँ पे देखिए मैं एक एरो दिख रहा होगा, इस तरीके से ऊपर की तरफ स्लाइड करना है। यहाँ पे देखिए सेटिंग का ऑप्शन आ गया है, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। टेक्स्ट सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपको इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ आपको आपको दिखाई दे रहा होगा अबाउट फ़ोन, अबाउट फ़ोन पे टैप कर देना है। आपको आपको दिखाई दे रहा होगा बिल्ड नंबर। यहाँ पे देखिए बिल्ड नंबर आपको दिखाई दे रहा है। आपको इस बार इस पर जल्दी जल्दी सात बार टैप करना है। ठीक है दोस्तों, कुछ इस तरीके से लाइक this. देखिए जल्दी जल्दी मैं सात बार आपको टैप करना है। यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिए सात बार, एक इस तरीके से सात बार आपको जल्दी जल्दी टैप करना है, कुछ इस तरीके से लाइक this. अब आपके यहाँ पे लिखा आ जाएगा you are now a developer. तो दोस्तों अब आपको डेवलपर ऑप्शन तो एनेबल हो चुका है, बट आपको मिलेगा कहाँ? यहाँ पे देखिए कहीं भी दिखाई नहीं देगा। बैक चले जाना है और आपको यहाँ पे दिखाई देगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में जाना है आपको और यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको एक option developer option. Developer option पे टाइप कर देना है। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा O O E M O E M unlock, इस पर टाइप कर देना है। ये आपको ई ओ ई एम को अनलॉक कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना, सिंपली मैं आपको बताता हूँ, बैक चले जाना। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट का। सिंपली बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक कर देना है। बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक कर देने के बाद फैक्ट्री डाटा पे चले जाना है, phone data, phone storage data, okay button पे क्लिक कर देना। अब आपका फ़ोन जो है वो भी फॉर्मेट हो जाएगा। आपके फ़ोन की जो भी डेटा होगा वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। बट आपके फ़ोन की जो भी FRP lock की प्रॉब्लम थी, गूगल अकाउंट लॉक की प्रॉब्लम थी, वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, लेकिन मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ दोस्तों, सॉरी फॉर that, आपको इस इस मेथड को और इस फ़ोन को अप्लाई होने में करीबन करीबन सात मिनट तक लग सकते हैं दोस्तों, ठीक है। सात मिनट आपको वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका फ़ोन ऑन होगा, क्योंकि मैंने लगभग तीन से चार बार इस फ़ोन को फॉर्मेट किया है, उसको इस फ़ोन की एफआरपी को बाईपास किया है, तो मुझे पूरा एक्सपीरियंस है कि इस फ़ोन को एक्चुअल में कितना टाइम लगता है इस एफआरपी को बाईपास होने में, ठीक है दोस्तों। एफआरपी तो तुरंत बाईपास हो रहा है, बट आपका फ़ोन जो भी फॉर्मेट होता है तो उसका फॉर्मेट होने का ड्यूरेशन जो भी है वो सात मिनट तक, अप्रॉक्सीमेटली सात मिनट तक लग सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ऑलमोस्ट तीन मिनट हो चुके हैं, अब आपको थोड़ा सा वेट करना है। अगेन मैं आपको दिखाऊंगा कि सात मिनट के बाद आपका फ़ोन कैसे ऑन होने के बाद किस तरीके से बिहेव करता है और आपका फ़ोन का एफआरपी लॉक बाईपास होता है या नहीं होता, ठीक है दोस्तों। कंप्लीट तरीके से वीडियो को देखिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। अगर आपने वीडियो को कहीं से भी स्किप कर दिया तो आप काफ़ी इम्पोर्टेंट लेसन को या काफ़ी काफ़ी इम्पोर्टेंट इस प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट करने में आप कुछ फेल हो सकते हैं दोस्तों। मैं आपको कहने की कोशिश करता हूँ, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि वीडियो को जब भी देखा कीजिए कंप्लीट देखा कीजिए। आप लोगों की एक प्रॉब्लम है, सॉरी फॉर that, मैं लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि आप लोगों की प्रॉब्लम ये है कि आप लोग वीडियो को कंप्लीट तरीके से पूरा नहीं देखते और आप वीडियो देखते हो फिर करते जाते हो, वीडियो देखते हो फिर करते जाते हो, फिर बाद में आप लोग फंस जाते हैं, जो कि आपका पाँच मिनट का काम एक घंटे डेढ़ घंटे लग जाते हैं आपके फ़ोन को, लेकिन आपका फ़ोन बाईपास नहीं होता और आपके टाइम भी वेस्ट होता। तो आप लोगों को मैं एक सजेशन देना चाहूँगा, शुरू शुरू में मैं भी ये गलतियाँ करता था जिसकी वजह से मैं सीखा हूँ, और लोग या फिर अगर हम कहें कि हर आदमी अपनी गलतियों से ही सीखे तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको ये मैं रेकमेंड करना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो एक बार वीडियो को कंप्लीट देख लें। अगर आप वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको आइडिया हो जाता है कि एक्चुअल में इस फ़ोन के इस प्रोसेस के बाद क्या होगा, ठीक है दोस्तों। इस प्रोसेस के बाद क्या, लाइक अगर मैंने बता दिया वीडियो में आपने देखा कि मैंने यहाँ टैप किया, लेकिन अगर गलती से मैं, मुझसे भी तो गलती हो सकती है, अगर मैंने टैप कर दिया और फिर मैंने कहा कि यहाँ नहीं टैप करना था तो आपकी प्रॉब्लम तो फिर से फंस गई, आपको फिर से टॉक बैक ऑन करना पड़ सकता है, फिर से सिम के थ्रू उस, आ, उस मेथड को अप्लाई करना पड़ सकता है। तो एक बार वीडियो को कंप्लीट तरीके से देखिए और उस वीडियो को कंप्लीट देखा कीजिए। अगर आपके पास उस वीडियो में वॉइस है तो ठीक है, आप वीडियो की वॉइस भी सुनिए ताकि आपको एक्चुअल में पता लग सके कि एक्चुअल में इस फ़ोन के साथ साथ क्या हो सकता है। दोस्तों मेरे वीडियोस लेंदी क्यों होते हैं, लंबे क्यों होते हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। मेरे वीडियो इसलिए लंबे होते हैं, लेंदी होते हैं, इसलिए होते हैं क्योंकि जो भी मैं एक्चुअल उस फ़ोन के अनलॉकिंग के दौरान जो जो प्रॉब्लम आती है वो मैं सब कुछ कवर करना चाहता हूँ, सब कुछ दिखाना चाहता हूँ कि इस फ़ोन की फॉर्मेट करने के दौरान क्या-क्या प्रॉब्लम एक्चुअल में आ सकती हैं जो कि आप फेस कर सकते हैं। एक्चुअल में मैं कभी बना दूँ वीडियो स्किप करके, और स्किप करने के बाद आपको कुछ आइडिया लगे कि आपके फ़ोन के साथ ये भी हो गया, और मैं इसीलिए मैं आपको वीडियो को कभी भी वीडियो को कट नहीं करना चाहता, वीडियो को कहीं से भी स्किप मैं नहीं करना चाहता, ताकि आपको एक्चुअल में पता लग सके कि हाँ इस फ़ोन में प्रॉब्लम कहाँ तक आ सकती है और किस तरीके की प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है दोस्तों, और इस फ़ोन के अनलॉकिंग के दौरान कितना टाइम लग सकता है ये भी मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ कि इस फ़ोन को ऑन होने में अप्रॉक्सीमेटली सात मिनट लग सकते हैं। तो आपको एक्चुअल में पता लग गया। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो अगर मान लीजिए आपने पाँच मिनट का वीडियो देखा तो आपको यही लगेगा ना कि ये फ़ोन तो पाँच मिनट में ऑन हो जाना चाहिए। आप घबराएंगे कि फ़ोन हैंग ऑन लोगों पे तो नहीं रुक गया, या आपने कोई गलती तो नहीं कर दी, या फिर और भी सारी प्रॉब्लम है, आप आपने आप आपको काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर आप वीडियो देखें तो कंप्लीट देखें और कहीं से भी स्किप ना किया करें। अगर मेरी वीडियो आपको जेन्युइन ना लगे तो आप मुझे डिसलाइक कीजिए और मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर जो भी लिखना हो आपको लिख डालिए। लेकिन अगर मेरी बात ज़रा भी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको भी कोई सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कॉमेंट कीजिए, मैं आपको एक कमेंट का रिप्लाई विद इन फिफ्टीन मिनट में देने की पूरी कोशिश करता हूँ। एंड अगेन आपको अगर लगता है कि मुझे मैं आपको कॉल कर लूँ तो आप मुझे अपना नंबर ड्रॉप आउट कर दीजिए, या फिर आपको लगता है कि नहीं मैं अपना अपना नंबर नहीं देना चाहता तो मैं आप, आपको अपना नंबर दे दूँगा अगर आप मुझे कमेंट करते हैं तो। कमेंट कर देंगे तो मैं आपको नंबर दे दूंगा दोस्तों, ताकि आपको जो भी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इशूज़ आ रहे हों उसको मैं सॉर्ट आउट कर सकूं। काफ़ी सारे मैंने इशूज़ सॉर्ट आउट किए हैं और विदाउट एनी चार्जेस। ठीक है दोस्तों, कोई भी चार्ज नहीं लेता मैं, और जो भी जो भी फ्री ऑफ कॉस्ट हो सकता है मैं कर देता हूँ। और मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ दोस्तों कि अगर इन फ्यूचर भी कोई प्रॉब्लम आती है आपको, अगर वो कॉस्ट लेने लायक नहीं है तो आपसे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही किया जाएगा। आपके फ़ोन की जो भी प्रॉब्लम होती है वो ऑलमोस्ट मैं फ्री ही करता हूँ दोस्तों। आपको सब सॉर्ट आउट जो भी है वो सब कुछ फ्री में ही करता हूँ। आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो, आपको कुछ भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों। दोस्तों ऑलमोस्ट फाइनली ये फ़ोन ऑन हो चुका है दोस्तों, फाइनली ये फ़ोन ऑन हो चुका है। अब इसको सेटअप करना बताऊंगा। फिर इस एरो पे क्लिक कर देंगे, स्किप बटन पे क्लिक कर देंगे। स्किप बटन पे क्लिक पे क्लिक कर देने के बाद फिर से स्किप बटन आ जाता है। अगर ये नहीं आता it means ये आपके फ़ोन में एफ आर पी लॉक लगा भी है। तो सिंपली स्किप बटन पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद फिर से नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे, फिर से नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे, स्किप एनीवे पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ।
थोड़ा सा वेट करने के बाद आपको मैं दिखाऊंगा ये फ़ोन ऑन हो चुका दोस्तों। यहाँ पे दो बार टैप करना है, इस इस स्लाइड कर देना है। अब आपको इसकी सेटिंग में जाके मैं दिखाता हूँ। बस थोड़ा सा वेट करेंगे। इस यहाँ पे देखिए ये नोटिफिकेशन वाला सेटिंग है, खुल गया। तो आपको सिंपली बैक चले जाना, ठीक है दोस्तों, बैक जाना है और आपको इस सेटिंग में जाना है। देखिए सेटिंग में जाने के बाद इसका मॉडल नंबर आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे देखिए इसका मॉडल नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा। ये है Gionee का P5L, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए P5L। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।